जब भी आप कोई शैतानी करते हो या कहना नहीं मानते हो तो आपके पापा आपसे क्या कहते हैं? बेटा मुझे गुस्सा मत दिलाओ। तो इससे इंग्लिश में कहते हैं don't make me angry. मुझे गुस्सा मत दिलाओ, don't make me angry. मान लीजिए कि कोई इंसान बहुत अजीब सी बात कर देता है या कोई ऐसी हरकत कर देता है जो आपको पसंद नहीं आती, तो आप क्या कहते हो? क्या बेहुदगी है। तो इससे इंग्लिश में कहते हैं what nonsense. क्या बेहुदगी है, what nonsense. अक्सर छोटे बच्चों की आदत होती है कि जब भी वह किसी के घर जाते हैं तो उनका सामान उठा उठा कर देखते हैं, तो हमें उनसे क्या कहना पड़ता है? इसे वापस रखो। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं पुट it back. इसे वापस रखो, पुट it back. अगर कोई आपसे पूछता है कि तुम्हें सबसे ज़्यादा क्या करना पसंद है, तो मान लीजिए कि आपको बैडमिंटन खेलना पसंद है, तो आप क्या कहोगे कि मुझे बैडमिंटन खेलना पसंद है। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं I love to play badminton. मुझे बैडमिंटन खेलना पसंद है, I love to play badminton. उसी तरीके से अगर आपको टीवी देखना पसंद है तो आप क्या कहोगे? मुझे टीवी देखना पसंद है। तो इसे इंग्लिश में कहेंगे I love to watch TV. मुझे टीवी देखना पसंद है, I love to watch TV. तो इस तरीके से आपको जो भी चीज़ करना पसंद है वो आप बता सकते हो। स्कूल में जब भी बच्चे शैतानी करते हैं तो टीचर्स को उनसे क्या कहना पड़ता है? मैं तुम्हें थप्पड़ लगा दूंगी। तो इससे इंग्लिश में कहते हैं I will slap you. मैं तुम्हें थप्पड़ लगा दूंगी, I will slap you. बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो दूसरों के काम में बहुत ज़्यादा दखल अंदाज़ी करते हैं या वो दूसरों की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। उन्हें हर वक्त जानना होता है कि कौन क्या कर रहा है। तो उनसे क्या कहना पड़ता है? अपने काम से काम रखो। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं माइंड your own business. अपने काम से काम रखो, माइंड your own business. मान लीजिए कि आपको किसी इंसान के इरादे ठीक नहीं लग रहे, आपको लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है, तो आप उससे पूछते हो ना कि आपका इरादा क्या है। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं what is your intention. आपका इरादा क्या है, what is your intention. जब भी कोई इंसान गलत काम करता है या बिल्कुल बेशर्म हो जाता है तो उसे क्या कहना पड़ता है? तुमने सारी हदें पार कर दी हैं। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं you have crossed all limits. तुमने सारी हदें पार कर दी हैं, you have crossed all limits. अब किसी ने बहुत ज़्यादा गलत काम कर दिया तो आपको उस पर गुस्सा आएगा, तो आप गुस्से में उससे क्या कहोगे? दफ़ा हो जाओ यहाँ से। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं get lost from here.
दफ़ा हो जाओ यहाँ से, गेट लॉस्ट फ्रॉम here. अब आपने गुस्से में दफ़ा हो जाओ बोल दिया तो सामने वाला अपनी सफाई देने के लिए कुछ तो बोलेगा, तो आप उससे क्या कहोगे? बकवास बंद करो। तो इससे इंग्लिश में कहेंगे स्टॉप टॉकिंग नॉनसेंस। बकवास बंद करो, स्टॉप टॉकिंग नॉनसेंस। अगर आपको किसी को बोलना है कि मेरा इंतज़ार करना, तो इससे इंग्लिश में कहते हैं वेट फॉर मी। मेरा इंतज़ार करना, वेट फॉर मी। मान लीजिए कि आप कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हो या आप किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो और आपको बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है, तो आप क्या कहोगे? मुझे घबराहट हो रही है। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं I am getting nervous. मुझे घबराहट हो रही है, I am getting nervous. जब भी कोई हमें बहुत उल्टा सीधा बोलता है तो हम उससे क्या कहते हैं? ज़बान संभाल के। तो इससे इंग्लिश में कहते हैं माइंड your language. ज़बान संभाल के, माइंड your language. मान लीजिए कि कोई इंसान बहुत ज़्यादा शर्माता है तो हम उससे पूछते हैं ना कि तुम इतने शर्मीले क्यों हो, तो इससे इंग्लिश में कहते हैं why are you so shy. तुम इतने शर्मीले क्यों हो, why are you so shy. मान लीजिए कि आपने किसी को कोई काम दिया था करने को और उसने वो काम बिगाड़ दिया, तो आप क्या कहते हो? मुझे गुस्सा आ रहा है। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं I am getting angry. मुझे गुस्सा आ रहा है, I am getting angry. मान लीजिए कि आप बहुत देर से किसी काम को ट्राई कर रहे हो लेकिन आपसे हो नहीं रहा, आपका फ्रेंड आता है और एकदम से उस काम को कर देता है, तो आप उससे पूछते हो ना कि तुमने इसे कैसे किया, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं how did you do this. तुमने इसे कैसे किया, how did you do this. जब भी हम उदास हो जाते हैं तो हमारी मम्मा हमसे पूछती है ना कि तुम इतने उदास क्यों हो, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं why are you so sad. तुम इतने उदास क्यों हो, why are you so sad. Video पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, वीडियो को सभी के साथ शेयर ज़रूर कर देना जिससे कि बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके।